Good morning to all of you. आप सभी को मेरे YouTube channel touch exam में फिर से एक बार स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आपका डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी में पीजी यानी कि एमए, एमएससी और एमकॉम का जो फॉर्म है, पोस्ट ग्रेजुएट का जो फॉर्म है वो कब से आ रहा है और कब से आप अप्लाई करके यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। बहुत सारा कमेंट आ रहा था, बीएससी का जो एडमिशन है वो हो चुका है, ग्रेजुएशन का अब जो एडमिशन आपका बच गया है वो आपका पीजी का बच गया है, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट का जो है एडमिशन का जो है वो आपका एडमिशन बच गया है, उनका जो नोटिस है वो कब तक आएगा, इस वीडियो में पूरी तरह से जो इनके तरफ से नोटिस निकाला गया है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी रांची की तरफ से, वो हम यहाँ पूरी तरह से देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या है नोटिस और कब तक आपका जो है वो आपका एडमिशन फॉर्म आने वाला है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी का। ये नोटिस जो निकाला गया है वो न्यूज़पेपर में दिया गया है, क्योंकि ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन रहता है वो आपके न्यूज़पेपर में यहाँ पे कवर किया गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी रांची, ठीक है, पीजी में नामांकन की प्रक्रिया अगले सप्ताह होगी शुरू, ठीक है, अगले सप्ताह से आपका जो है वो शुरू कर दिया जाएगा। यहाँ पे आपका लिखा हुआ है रांची रांची डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय में पीजी नामांकन की प्रक्रिया अगले सप्ताह से शुरू हो जाएंगे। अगले सप्ताह कहने का मतलब है जो अगला सप्ताह जो है मंडे से में भी आपका स्टार्ट कर दिया जाएगा। चांसलर पोर्टल के माध्यम से नामांकन की प्रक्रिया स्नातक की तरह ही होगी। इनका जो एडमिशन का प्रोसेस है वो पूरी तरह से जैसे आपका बीएससी या फिर बोल सकते हैं ग्रेजुएशन में आपका हुआ है चांसलर पोर्टल के माध्यम से, उसी प्रकार इनका भी एडमिशन वहां पे आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। उसके बाद आपका मेरिट प्रिपेयर किया जाएगा, उसके बाद आप वहां पे डायरेक्टली फी पेमेंट करके आप एडमिशन वहां पे ले सकते हैं। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आ, स्टार्टिंग डेट का, उस पर हम वीडियो बना देंगे। तो अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जैसे कि आपका जैसे ही डेट आई डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी का। और इसके अलावा और भी जितने यूनिवर्सिटी है जैसे रांची यूनिवर्सिटी, वीवीयू है, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी, कोल्हान यूनिवर्सिटी, तो जितने भी यूनिवर्सिटी में पीजी का जो फॉर्म भरे जाएंगे जब से स्टार्ट होगा वो आपको बता देंगे। पर यहाँ डेट ऑफ सेंसिटिव डेट यहाँ पे दे दिया गया है कि अगली सप्ताह से आपका जो है स्टार्ट कर दिया जाएगा। इनमें विवि के 20 विभागों के लिए विद्यार्थी आवेदन करेंगे, ठीक है। इनमें टोटल 20 विभाग बनाए गए हैं जिनमें आप आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे वहीं विवि के स्नातक स्तर की भी फाइनल ईयर की ऑफलाइन परीक्षा समाप्त हो गई है, ठीक है। फाइनल ईयर की अगर बात करें तो वो भी आपका जो है फाइनल एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद इन विद्यार्थियों को भी पीजी नामांकन में आवेदन करने का मौका मिल सकेगा। मतलब जो ग्रेजुएशन में जो है कैंडिडेट अभी सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम हो गया है तो उन सभी को फिर से आपका उनका जो आ जाएगा रिजल्ट, उसके बाद वो भी जो है पीजी में अपना एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट है विवि के कुलपति doctor S N Munda S N Munda ने बताया कि अगले सप्ताह से हम नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। अगले सप्ताह का बात कहा गया है, अगले सप्ताह में शुरू कर सकते हैं, तो डेट थोड़ा आगे बढ़ भी सकता है, क्योंकि अगर जब तक रिजल्ट जो है अभी सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम हुआ है, जब तक सिक्स सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक यहाँ पे ऑनलाइन नहीं स्टार्ट किया जाएगा एडमिशन का।
तो जैसे ही आपका नोटिस आता है, एडमिशन स्टार्ट किया जाता है, उसके प्रोसेस प्रोसेस जो रहेंगे एडमिशन का उस पर भी हम वीडियो बना देंगे। पीजी स्तर के वोकेशनल कोर्स में वे भी वेबसाइट से नामांकन लेंगे, ठीक है। जो भी पीजी स्तर से जो भी है वो अगर पोस्ट ग्रेजुएट में एडमिशन लेना चाहते हैं वोकेशनल कोर्सेज में, वो सारे लोग जो चांसलर पोर्टल से अपना एडमिशन नहीं लेंगे, वो सारे लोग वीवी के ऑफिस जो वेबसाइट है, Official Website है जो है, जैसे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का Official Website, वहां पे वो फॉर्म अप्लाई करके जो है वोकेशनल कोर्स वाले ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो विषय है, सीट है और फीस की बात करें वो यहाँ पे अप्रॉक्स दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एंथ्रोपोलॉजी का टोटल अस्सी सीट है, उनका जो फीस है दो हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये। वहीं बंगला का अस्सी सीट है, उनका भी फीस है दो हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये, ठीक है। इकोनॉमिक्स, इंग्लिश सभी का सीट सेम है और फीस भी लगभग सेम है। ये आपका फीस यहाँ पे दिया हुआ है। वहीं ज्योग्राफी का साठ सीट है, ओनली साठ सीट, और इनका फीस जो है वो तीन हजार चार सौ पैंसठ रुपया, three thousand four hundred sixty five rupees. और हिंदी का बात करें तो उनका भी अस्सी सीट है और उनका फीस जो है दो हजार नौ सौ पैंसठ रुपया है। हम इनका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से जाकर देख सकते हैं कि क्या आपका फीस रहेगा और टोटल सीट कितने हैं। यहाँ पे मैथ, कुडुक हुआ, कुरमाली, खोटा, खड़िया हो, हिस्ट्री, ये सारे के सीट जो है वो अस्सी सीट फिक्स किए गए और फीस भी दो हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये है। वहीं अगर हम बात करते हैं इधर आप देख सकते हैं नागपुरी के लिए जो आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल है उनका फीस थोड़ा ज़्यादा है और जिनमें प्रैक्टिकल नहीं है उनका फीस कम है। यहाँ पे अस्सी सीट है, दो हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये। ओडिया का भी उतना ही है। अब यहाँ पे देख सकते हैं फिलोसफी, साइकोलॉजी, संस्कृत, ये सारे का फीस जो है लगभग सेम है। वहीं पे अगर हम बात करें बॉटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स और जियोलॉजी का, तो इनका टोटल जो सीट है पार्टिकुलर सीट वो 60, 60, 60, 60 है। और अगर फी की बात करें टोटल 60 सीट है, और अगर फी की बात करें तो तीन हज़ार चार सौ, थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड, और इन सभी का फी जो है थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड है। तो अभी जो आपका नोटिस निकाला गया है वो आपका ये है कि अगला सप्ताह में आपका जो है फॉर्म का डेट आ सकता है। अभी ये सेंसिटिव डेट है, आपका फाइनल नहीं है कि अगला सप्ताह आ जाएगा। इसी तरह और भी यूनिवर्सिटी जैसे विनोबा भावे यूनिवर्सिटी, रांची यूनिवर्सिटी और जितने भी यूनिवर्सिटी हैं झारखंड पे, हम उस पर कवर करेंगे। और जितने भी एडमिशन होंगे पीजी में, क्योंकि अभी आपका ग्रेजुएशन का एडमिशन हो रखा, ठीक है, अब पोस्ट ग्रेजुएट का जो एडमिशन है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, क्योंकि सेमेस्टर सिक्स का कोई भी यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं हुआ था ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, और अभी उनका जो एग्जाम है वो ले लिया गया है। और एग्जाम का जो रिजल्ट है, जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि रिजल्ट वहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वहाँ पे मार्क्स आपको मेंशन करना होता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके अलावा अगर कोई भी तरह का कंफ्यूजन होगा एडमिशन से रिगार्डिंग या कोई भी तरह का प्रॉब्लम, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी सहायता करूंगा। Thanks for watching, have a nice day.